हेलो गाइस कैसे हो सभी आई होप आप सभी बढ़िया होंगे तो वेलकम है आप सभी का कालिटा गेमिंग की एक और न्यू वीडियो पे गाइस तो आज की वीडियो होने वाली है गाइस बहुत ही जादा इंटरस्टिंग क्यूंकि आप सभी को पता ही है फ्री फायर में एक करना रही है जो की है एक रेड कस्टम के सबस्यप्राइड कया है उसको कैसे यूज करना है ठीक है तो फूल दिटेल ने वाला है कुस तरह आप उसको क्लेम कर पाऊगी फ्रीचा क्रिफे या अपको पैसे से यहां डािमंड से बाइध करना पड़ेगा तो सब ने वाला है ह अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पे सेट कर लेना ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की नौटिविकेशन सबसे पहले मिलती रहे एक लाइक कर देना क्योंकि इसी इंट्रस्टिंग वीडियो में फिर आप सभी के लिए डेली डेली बनाता रहूंगा ठीक है तो guys सबसे पहले देख लो advance server में आपको यहाँ पे सबसे पहले तो guys yellow card ही देखने को मिलेगा ठीक है तो यहाँ पे देख सकते हो आपको एक advance setting का option मिल जाएगा तो यहाँ पे आपको guys देख सकते हो जैसे ही आप यह वाला जो advance setting का option है अगर आप इसको एक बार दबाओगे तो guys देखो यह red हो जाएगा ठीक है जैसे ही आप इसको दबाओगे यह red हो जाएगा तो मतलब कि फिर आपको advance card देना पड़ेगा और guys जो advance server की settings है मतलब कि advance setting है इसकी custom card की तो वो क्या है कि आप यहाँ से gun change कर सकते हो मतलब कि अगर आप AWM वाला custom बनाना चाते हो class code में तो वो आप इससे कर सकते हो ठीक है उसी के साथ यहाँ पे आप guys और भी देखते चलो यहाँ पे ठीक है जैसे कि आप देखो यहाँ पे कोई भी weapon है जैसे कि यहाँ पे अभी देखो M79 है तो इसको आप 0 रुपे में भी खरीच सकते हो ठीक है जैसे कि यहाँ पे अभी मैं gun change करके आपको दिखाता हूँ ठीक है shotgun दिखाता हूँ मैं आपको तो guys अभी shotgun यहाँ पे देखो M18 जैसे कि आपको पता है ठारा या 1900 की मिलती है तो आप इसको 0 रुपे में भी खरीच सकते हो या 2 या 100 रुपे में भी आप इसको रख सकते हो वह आप पे depend करता है आप यहां से उसको कस्टेमाइज कर सकते हो ठीक है उसी के साथ यहां पे round जो है guys 15 यहां से आप कर सकते हो normal custom में आपको 13 देखने को मिलेंगे advanced custom में आप 15 जो है round रख सकते हो और यहां पे आप यह भी रख सकते हो कि आपको round 1 में जैसे 500 coin मिलते है तो आप चेंज करके 3000 coin भी रख सकते हो first round में ही ठीक है तो यही कुछ settings है यहां पे और भी बहुत सारी settings है तो यही है advanced जो अपना room card है ठीक है advanced room card की यही कुछ settings है जिसको हम red custom card भी कहते है ठीक है तो यहां से आप अपने मतलब अपने मर्जी कुछ भी कर सकते हो यहां से आप म बहुत सारी गने ले सकते हो अगर आपके पास 3000 रुपया है तो उससे आप कितनी M18 ले सकते हो अगर एक रुपे की आप एक M18 घ्रिदोगे भाई साब 3000 M18 पूरा मतलब map भर जाएगा ऐसे भी छोटा सा map रहता उसका तो guys यह देख सकते हो यह अपने दो custom card तो चली अभी ब मिलेगा ठीक है तो guys यह जो है आपको मतलब उसमें नहीं मिलेगा गिल्ड में ठीक है अगर आप गिल्ड से इसको लेना जाओगे तो आपको यह वहाँ पे नहीं मिलेगा वहाँ पे आपको normal custom card ही मिलेगा और उसी के साथ guys store में अगर अभी आप जाते हो advanced server के store में भी अगर हम जाते हैं तो वहाँ पे भी अभी हमें red custom card देखने को नहीं मिला है बट जहां तक मुझे लगता है तो guys यह हमें store में ही देखने को मिलेगा और शायद 200 diamond का यह हमें देखने को मिलेगा और जो yellow वाला है वो 100 diamond का ठीक है तो कुछ इस तरह का यहाँ पे शायद होने वाला ह so guys सब कुछ बताने के बाद आखरी में आप सभी को फिर से मैं कहना चाहूँगा कि guys अगर अभी तक यारा आपने वीडियो को like नहीं किया है तो जल्दी से आप जाके वीडियो को like जरूर कर लेना अगर आप चाते है कि advance server की मैं और भी ऐसी useful आपको जो news है वो बताता तो इस वीडियो में 500 like करना इसको जाधा से जाधा शेयर कर लेना ठीक है अपने दोस्तों के भी सबको पता चल जाएगा कि advance room card जो है free fire में आ चुका है तो guys यार इस वीडियो को जाधा से जाधा शेयर करना अपने दोस्तों के बीच and उसी के साथ यार वीडियो को like कर लेन आप 500 like इस वीडियो में अगर आप करते हो तो मैं next भी useful जो है ले आऊंगा आपके लिए advance server की news तो मिलते है आप सभी से next वीडियो में तब तक के लिए सभी को टाटा बाई बाई टेक केर गाईज